लॉकडाउन के बीच आज से यानी शनिवार से कंटेनमेंट जोन और हॉट स्पॉट से बाहर की दुकानें खुल सकेंगी। कोरोना महामारी की वजह से देश में लगे लॉकडाउन में केंद्र सरकार ने बड़ी रियायत देने का ऐलान किया है। नगर निगम और नगर पालिका क्षेत्र में स्थित राज्य तथा केंद्र शासित प्रदेशों के स्थापना अधिनियम के तहत पंजीकृत आवासीय कॉलोनी के समीप या बाजार में स्थित दुकानें ही खुल सकेंगी। मल्टी और सिंगल ब्रांड के शोरूम सहित शॉपिंग कॉम्प्लेक्स और मार्केट कॉम्प्लेक्स नहीं खुल सकेंगे। शुक्रवार देर रात गृह मंत्रालय की ओर से जारी आदेश के अनुसार दुकानों पर केवल 50 फीसदी कर्मचारी ही काम कर सकेंगे, ताकि इस महामारी को फैलने से रोका जा सके और जरूरी काम भी न रुकें। जो लोग कर्मचारी यहाँ काम करेंगे उन्हें सामाजिक दूरी का पालन करना होगा, नियमानुसार मास्क लगाना होगा और सैनिटाइजेशन के नियमों का भी सख्ती से पालन करना होगा। गृह सचिव अजय भल्ला ने अपने आदेश में कहा कि नगर निगम और नगर पालिका की सीमा में आने वाली किसी कॉलोनी, रहवासी क्षेत्र के आसपास स्थित दुकानों को खोलने की छूट होगी। हालांकि नगरीय निकाय सीमा के भीतर के शहरी क्षेत्र में मौजूद दुकानें पहले की तरह ही तीन मई तक बंद रहेंगी। हॉट स्पॉट और कंटेनमेंट जोन में कोई राहत नहीं होगी। कोरोना से प्रभावित वे इलाके जिन्हें हॉट स्पॉट के रूप में चिन्हित किया गया है और जो कंटेनमेंट जोन है, वहां फिलहाल कोई राहत नहीं दी गई है और ऐसे इलाकों में तीन मई तक पूरी तरह से लॉकडाउन जारी रहेगा। इससे पहले भी सरकार ने एक एडवाइजरी जारी कर राशन, दूध, सब्जी और फल जैसी जरूरी सामान की दुकानों खोलने को मंजूरी दी थी। अब शहरी सीमा से बाहर सभी तरह की दुकानें खोलने की अनुमति दे दी गई है। क्या शर्तें लागू रहेंगी, ये हम आपको बताते चलते हैं बिंदुवार। सबसे पहला बिंदु यह है कि सभी दुकानें संबंधित राज्य, केंद्र शासित प्रदेशों की स्थापना अधिनियम के तहत रजिस्टर्ड होनी चाहिए। दूसरा बिंदु यह है कि पचास फीसदी कर्मचारी ही काम पर होंगे। शॉपिंग मॉल्स पूरी तरह बंद रहेंगे। तीसरा बिंदु है कि सामाजिक दूरी यानी सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना होगा, बेचने वालों को भी और खरीदने वालों को भी। चौथा बिंदु है दुकान में काम करने वालों को अनिवार्य रूप से मास्क पहनना पड़ेगा। यहाँ आपको बताते चलें, देश भर में कोरोना वायरस से संक्रमित मरीजों की संख्या में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय की ओर से जारी आंकड़ों के मुताबिक पिछले 24 घंटे में चौदह नए मामले सामने आए हैं और सत्तावन लोगों की मौत हो गई। इसके बाद देश भर में कोरोना पॉजिटिव मामलों की कुल संख्या चौबीस हजार पाँच सौ छह हो चुकी है।